साम की भूखो या फिर अचानक से आपके हाँ कोई गेस्ट आ जाए तो आप दो आलू से इस मज़ेदार सी रेस्पी को बना करके तयार कर सकते हैं दोस्तों इसे बनाना भी इतना जादा आसान है न कि आप भी अगर इस वीडियो को पूरा देख लिजेगा तो चुटकी बजाते ही इस रेस्पी को आप बना कर तयार कर लिजेगा तो चलिए सबसे पहला काम हमें यहाँ पर करना है आलू लेने हैं तो मैं बड़े साइस का आलू का इस्तिमाल कर रहे हूँ इस रेस्पी को बनाने के लिए आप को सिस किजेगा कि बड़े साइस का आलू ले तो मैं यहाँ पर दो आलू ले ले रहे हूँ और आलू को हमें क Tut-Pretty- сосig84 को बना करते हैं देर नहीं करना हे तो हमें यहां पर ले लेने हैं आलूू मैं अब यहां पर मै किचन प्लाइटफॉर्म पे आ गई हूँ अब यहां पर मै मैं नाइफ ले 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 रही हूं और पीलर ले ले रही हुं तो हमें यहां पर आलू को छीलने के लिए पी पील लेंगे उसके बाद कुछ इस तरह से दो भाग में आलू को कट कर ली हूँ अब हमें लंबाई में इसे कट करना है देखिए जैसे फ्रेंच फ्राइ होते हैं उसी तरह से हमें यहां पे आलू की कटिंग करनी है बहुत जादा पतला मत कट किजेगा इसके स्ट्रिप को आ आलू को कट करने के बाद एक बार आप इसे फिर से वास कर लीजेगा तो चले में इसे एक बाउल में डाल ले रही हूँ इतने में गैस की तरफ चलते हैं गैस को मैं आन कर ली हूँ और एक पैन में मैं एक ग्लास पानी डाल ले रही हूँ आदा चमच यहां पे मैं नमक आ बहुत जादा आपको मैनत भी नहीं करने परेंगे लेसन को छीलने के लिए तो मैं यहाँ पे 8-10 लेसन की कलियां का इस्तेमाल कर रही हूं इस रेस्पी को बनाने के लिए इतने में पानी भी बोईल हो चुके हैं इसी में हमें डाल देना है आलू को तो चलिए मैं यहाँ पे आलू को इसमें डाल दे रही हूं हाई फ्लेम पे हमें यहाँ पे आलू को हाफ कुक करना है ओवर कुक नहीं करना है इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा मतलों कि आलू आपका पूरी तरह से पका हुआ नहीं होना चाहिए तो इसे उबालने में डेर से दो मिनिट और हाई फ्लेम पे यह प्रोसेस आपको करना है और ना तो आपको इसे कवर करना है तो अब एक प्लेट में मैं निकाल ली हूँ चले कट करके दिखा रही हूं देखें तो बस फटा फट वाली रेस्पी है अब गयास को जल्दी से ओफ कर दीजेगा और इसे गरम पानी से निकाल दीजेगा अब ठंडे पानी में स्नान करवाईएगा तो चले मैं इसे नलके के नीचे ले आई हूँ उसके बाद ठंडे ठंडे पानी से इसे वास कर ली हूँ अब इस तरह से छनी के उपर ही मैं मैं डाल कर छोड़ दे रही हूं फैला दे रही हूं ताकि यह ठंड रखे टुक्रे को भी हमें फाइन चॉप करना है तो चले मैं रखे टुक्रे को कट कर ली हूँ उसके बाद मैं यहां पे एक प्यास का इस्तेमाल कर रही हूँ इसे कुछ इस परसे लंबाई में कट करेंगे इस प्यास को देखे उसके बाद यहां पे एक कैप्सिकम ले रह अब हनी चीली पोटेटो बना रहे हैं तो हरी मिश तो जाएगा है दोस्तों तीका अगर आपको इससे जादा बनाना हो तो आप और हरी मिश का इस्तेमाल कर लीजेगा अब हमें एक बावल में डाल लेना है यहां पर आलू को जैसे ही आलू ठंडे हो जाए तो एक बावल में चिली सॉस तो मेरे पास चिली सॉस नहीं थे तो मैं यहाँ पे दो चमच टोमैटो केचप ले ली हूँ इसमें half टी स्पून में रेड चिली पाउडर आड़ करके इसे मिक्स कर ले रहे हूं तो लीजिए हमारे चिली सॉस तो बन करके तैयार हो चुका है अब इसमें से दो च स्पून लाइट हैंड से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पे पानी वगर डालने की हमें कोई आभी सकता है नहीं है अगर आपको बिल्कुल सा ड्राय लगे ना तो थोड़ा सा चीटे दे सकते हैं पर मैं यहां पे पानी का इस्तिमाल नहीं की हूँ अब गैस के तर दल जाल येगा बहुत जादा मळ ड़ले गा और इसके बाद इसे क्रिस्पी होने तक हमें मीजियम फ्लेम पे फ्राई करना है मीजम हाइफ्लेम पर यह प्रोसेस आपको करना है गैस के फ्लेंप लो नहीं रखना है उसके बाद इसे उलट पूलट कर और पहले एक सायर से से सिखने दीजिएगा फिर आप इसे पलटिएगा बहुत ही जादा ये लाजबाब रेस्पी बनेगी दोस्तों अगर मेरी सासान तरीके से आप बनाईएगा अपने बच्चों के लिए या फिर अचानक से कोई गेस्ट आ जाए आपके हैं और आपको कुछ समझ ना आ रहा हो कि क्या बनाए तो इस रेस्पी को आप ज़रू ट्राइ किजिएगा बना करके खाईएगा परिवार में सभी को खिलाएगा अगर आपको मेरी आज़ की रेस्पी अच्छी लगेगी दोस्तों तो प्लीज कमेंट करके भी मुझे ज़रू बताईएगा और मेरी फिर से रिक् और यह क्रिस्पी भी बहुत जादा बनी है दोस्तों मस्ट्राइ वाली रेस्पी है आप इस तरह से बना करके बच्चों को सामें भी एज़िटीज दे सकते हैं कैचचप वेगेरा के साथ बच्चे इस तरह से भी खा लेंगे बच्चे तो ऐसे भी आलो कि कोई भी रेस्प और मिर्च एड कर दे रही हूं, और मिडियम फ्लेम पे इसे हलका सा सॉटे करना है। हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है सब्जियों को अब हमें यहाँ पे यहाँ पर अनियन को मसलते हुए डाल लेना है। इसके लच्छे को अलग करते हुए। अब हमें यहाँ पर जै यह जान से डाल लिएगा क्योंकि नमक हमने पहले भी इस्तेमाल किये थे और उसके बाद सॉस वेगे रड़े डालेंगे न तो इसमें भी नमक होते हैं तो नमक कम डालेगा उसके बाद में काली मिर्च का पाउडर थोड़ा सा रेच चिली पाउडर आड़ कर दी हूं अब ज उसके बाद इसी एस्टेज पे हमें यहाँ पे डाल लेने हैं यह पोटेटो, तो जो आलू को हमने अभी फ्राइ करके लिए थे ना, उसे इसमें डालेंगे, और इसे केर लेंगे, मिक्स फ्लेम को मैं यहां पे मीडियम रखी हूँ, तो मैं आज ड्राइ चिली पोटेटो बना रही हूँ दोस्तों अगर आपको ग्रेवी वाली पसंद हो तो थोड़े से आप यहाँ पर पानी डाल सकते हैं मैं एक चमच यहाँ पर डाल ले हूँ सेसमी सीड याने की तिल और इसे कर लिया है मैंने अब मिक्स तो चलिए अब गैस को फटा फट से आफ कर लेंगे गैस को आफ करने के बाद एक चमच अगर आपके घर में हानी होना तो चरूर डालिएगा उसके बाद यहाँ पर कटे हुए धनिया के पत्ते मैंने अड़ कर दिये हैं अब मैं इसे मिक्स कर ले रही हूँ तो चलिए अब इसे कर लेते हैं फटा फट से सर वाव देख रहा है क्या मस्त देखने में लग रहा है ना खाने में भी दोस्तो उतना ही ज़ादा टेस्टी और लाजबाब बनकर तयार हुआ है तो चलिए मैं आपको खा करके भी दिखाऊंगी उसके बाद ही मैं आपको बताऊंगी कि आज की जो रिस्पी है हमारी कैसी बनी अगर अच्छी नहीं बनी होगी तो मैं जरूर बोलूँगी कि अच्छी नहीं बनी है अगर अच्छी बनी होगी तो मैं जरूर बताऊंगी दोस्तों कि बहुत अच्छी बनी है तो चलिए द आधा friend groups में और family वालों के साथ share करना बिलकुल मत भूलिएगा चलिए मिलते हैं next वीडियो में बबाई